हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम लोग इतिहास के महत्वपूर्ण क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। बता दें कि ये वन लाइनर क्वेश्चन है और आपके एग्जाम के नियरेस्ट तक अगर आप क्वेश्चन ये सब पढ़ लेते हैं तो आपके एग्ज़ाम में ये सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन टकराने की संभावना है। और बता दें कि कोई भी आप एग्ज़ाम का तैयारी करते हो या आप bpsc का तैयारी करते हो या आप एसएससी का तैयारी करते हो या आप बीएसएससी का तैयारी करते हो, कोई भी एग्ज़ाम का तैयारी करते हो, यूडब्ल्यूपीएससी का तैयारी करते हो, सभी एग्ज़ाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और बता दें कि ये bpsc वाला का पीडीएफ है और ये जब मैं पढ़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं सोचा कि आपके लिए भी ये video मैं बनाऊं ताकि आप एग्ज़ाम के अंतिम समय में आप कुछ नंबर को गेन कर सके आसानी तरीके से। तो ये वन लाइनर फैक्टर है और मैं वन लाइनर इसमें बताऊंगा। और सबसे पहले बता दें कि ये कोई भी एग्ज़ाम के लिए अंतिम समय में आपको ये सरसरी निगाह से देख कर जाना है। चलिए इस video को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए एक नंबर क्वेश्चन है, मौर्य वंश के दौरान स्थानिक कौन थे? तो मौर्य वंश के दौरान स्थानिक को बोला जाता था जिला प्रशासन। ठीक है, तो आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बृहद्रथ था। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बृहद्रथ था, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मिलिंदपन्हो क्या है? तो ये बौद्ध ग्रंथ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय एवं शैली के मिस, मिश्रण से विकसित क्या है? तो गंगाधर कला है। भारतीय एवं शैली के मिश्रण के से विकसित हुआ है गंगाधर कला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो कुषाण वंश का अन, जो प्रसिद्ध राजा था वो कनिष्क था। ठीक है, शक सामंत, ठीक है, आरंभ करने वाला कौन सा राजा था और कब किया था? तो शक सामंत जो आरंभ किया था वो कनिष्क के द्वारा किया गया था और 78 ईस्वी में। ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कनिष्क के शासन काल में गंगाधर कला का गंगाधर शैली का विकास हुआ। ठीक है, कनिष्क के ही शासन काल में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा खारवेल किस चेदी वंश के महान शासक थे? तो कलिंग के थे। ये दोस्तों आ, आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है, आप अंतिम समय में एग्जाम में इसको फ़ायदा आप इस सेशन का उठा सकते हैं और ये आप एक दो बार video ज़रूर देख कर जाइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सातवाहन सातवाहन का सबसे महान शासक कौन था? तो गौतमी पुत्र शातकर्णी था। ये कितने बार दोस्तों एग्जाम में पूछा गया है, कोई भी आप एग्जाम उठा कर देख लीजिए। देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, कई बार पूछा गया है। ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे हुए क्वेश्चन है और फिर से रिपीट होने की संभावना है और नए भी क्वेश्चन है इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महरौली महरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किस ने स्थापित किया था? तो गुप्त, गुप्त वंश के, गुप्त वंश ने स्थापित किया था। चलिए, तो गुप्तों द्वारा स्थापित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त द्वितीय को अन्य किस नाम से जाना, कितने बार दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया। चंद्रगुप्त द्वितीय को नाम से जाना जाता है, विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिसेन किस राजा के कवि थे? तो समुद्रगुप्त के कवि थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ह्यूनों द्वारा रोम पर आक्रमण के साथ रोम साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार समाप्त हो गया था। जब ह्यूनों द्वारा रोम पर आक्रमण हुआ था तो रोम साम्राज्य के जो व्यापार भारत से हुआ करता था वो समाप्त हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश किस धातु के सिक्के गुप्त काल के दौरान जारी किए गए थे? तो सोना के सिक्के जारी किए गए थे। अधिकांश जो गुप्त काल के दौरान जो सिक्के जारी किए गए थे वो अधिकांश मात्रा में सोने के सिक्के थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे अपनी विजयों के कारण भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में किस, किसकी उपलब्धियों का वर्णन मिलता है? तो समुद्रगुप्त का मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फाह्यान किस शासनकाल में भारत आया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघदूत के लेखक कौन है? तो कालिदास। कितने बार दोस्तों ये सब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, कई बार दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन ये सब पूछा गया है और उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में भी आता होगा और कहीं ना कहीं आपको ये सब याद भी होंगे, और नहीं याद है तो आप एक सरसरी निगाह से देख लेंगे तो आपके दिमाग में ये फिट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत के प्रसिद्ध चिकित्सक धनवंती ने किसके दरबार में रहते थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता की गुफाओं जो गुफाएं थे वह किसके शासन काल में बन, बनी हुई थी? तो गुप्त के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संगम काल के दौरान रोम व्यापार का केंद्र कौन था? तो अरिका मेडू था। कितने बार दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल रा, राजा राजेंद्र ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो पंडित चोल, मुंदीकोड, गंग, गंग, गंगौड। कई बार दोस्तों ये एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल शिलालेख में उल्लेखित भूमि की विभिन्न श्रेणियों के अनुसार जैन संस्थाओं को दान में कौन सी भूमि दी गई थी? तो पल्ली चंदम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस चोल राजा ने सबसे पहले लंका पर विजय प्राप्त किया था? तो राजा प्रथम ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर मेरु शिलालेख किसके प्रशासन से संबंधित है? तो चोलों से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल राज, चोल राजाओं का जो शासन था वह तमिलनाडु पर था। चोल राजाओं का शासन था जो वह तमिलनाडु पर था, यहाँ पे था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा का प्रसिद्ध शिव मंदिर किसने बनवाया था? तो ये राष्ट्र राष्ट्रकूट के शासनकाल में बना था और ये कृष्ण ने बनवाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रकूट के राजा अमोघ वर्ष ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो कविराज मार्ग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, महाबलीपुरम मंदिर किस राजवंश के दौरान बनाया गया था? तो पल्लव राजवंश के दौरान बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये एग्जाम में दोस्तों पूछने की संभावना बहुत है, आप पढ़ के जाइएगा, एक दो बार video को देख कर जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पुलकेशिन द्वितीय सबसे पुलकेशिन द्वितीय सबसे महान शासक था तो वातापी के चालुक्य का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रवि कीर्ति जो जैन थे जिन्होंने एलोरा प्रशस्ति की रचना की थी वो पुलकेशिन द्वितीय द्वारा संरक्षण दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो राजस्थान में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कथा सॉरी सागर पुस्तक किसने लिखी थी? तो रो सोमदेव ने लिखा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षचरित्र के लेखक कौन थे? तो बाणभट्ट थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं और ये कहीं ना कहीं आपको याद होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो के मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो चंद चंदेल राजपूत ने कराया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस किस प्रतिहार राजा ने ने प्रमाण की उपाधि धारण की थी? तो मिहिर भोज ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिहार वंश का सबसे महान जो शासक था उसका नाम था मिहिर भोज। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछने की संभावना बहुत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उस चीनी यात्री का नाम बताइए जो हर्षवर्धन के दरबार में आया था, तो हेनसोंग आया था, ये सभी जानते हैं। चलिए next question, prince of pilgrims का नाम किसने दिया था? तो हेनसोंग ने दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षवर्धन के समकालीन दक्षिण भारतीय शासक कौन थे? तो पुलकेशिन द्वितीय थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संस्कृत नाटक नागदन दन की रचना किस था? तो हर्षवर्धन ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो बिहार राज्य में स्थित, सभी जानते हैं। और नालंदा विश्वविद्यालय के नष्ट करने वाला आक्रमणी था वो बख्तियार खिलजी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची का महान स्तूप मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गीता गोविंद सॉरी गीत गोविंद के लेखक कौन है? तो जयदेव है, ये सभी आप जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रिंदा नामक रानी ने नौ सौ अस्सी से एक हज़ार तीन ईस्वी तक भारत के किस भाग पर शासन किया था? तो कश्मीर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंध पर विजय प्राप्त करने वाला अरब सेना के सेनापति का नाम बताइए, तो मोहम्मद बिन कासिम था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तराइन का दूसरे युद्ध में पृथ्वी राज को किसने हराया था? तो मोहम्मद गौरी ने हराया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इतिहास का प्रारंभ काल कहा जाता है? तो पुरापाषाण काल, ये सभी जानते हैं। पत्थर के औजार सबसे पहले किस काल में पाए गए थे? तो पुरापाषाण काल में बनाए गए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी सभ्यता अपनी नगर योजना के लिए प्रसिद्ध है? तो सिंधु घाटी सभ्यता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता का मुहाना सिंध नदी तो मोहनजोदड़ो तट पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सभी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इसको पढ़ के जाइएगा और ये एग्जाम में आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा देखने को यहाँ से मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? तो मृतकों का टीला कहा जाता है। विशाल स्नानागार कहाँ पाया जा, मिला है? तो मोहनजोदड़ो में मिला है। मातृ देवी की पूजा संबंध है तो सिंधु घाटी सभ्यता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लोथल नामक स्थान पर माला माल घाट जहाज किस सभ्यता का था? तो सिंधु घाटी सभ्यता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा को कहा जाता है, चीनी मिट्टी की वस्तुओं के प्रसिद्ध था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक आर्यों का का मुख्य भोजन था दूध, दूध से दूध और उसके उत्पादक थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक लोग सबसे पहले सबसे पहले किस धातु का प्रयोग की, किया था? तो तांबा का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किन किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेदत्रयी कहा जाता है? तो सामवेद, सॉरी ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, ये तीनों को वेदत्रयी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्यों अनार्यों के साथ अपने संघर्ष में सफल रहे क्योंकि उन्हें घोड़े से चलने वाले रथ का उपयोग किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसकी इसकी पुष्टि इस तथ्य से से होती है कि ऋग्वेद आर्य चरवाहा थे। ऋग्वेद में गायों गायों जो था वह अधिकांश युद्ध के लिए लिए लड़े गए थे। पुजारियों को दिए जाने वाला उपहार अक्सर जो था वह गाय था, भूमि नहीं था। पुजारियों को जो उपहार दिया जाता था वो गाय उपहार को दिया जाता था। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नेक्स्ट सेशन में हम लोग इसके ऊपर चर्चा करेंगे और आपको कमेंट बताना है ये सेशन आपको कैसा लगा। और दोस्तों आप कमेंट कीजिएगा तब मैं video को कंटिन्यू करूंगा, अन्यथा मैं video कंटिन्यू कंटिन्यू नहीं करूंगा। अगर आपको फ़ायदा हुआ हो और video अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर कमेंट में बताइए और फिर हम लोग नेक्स्ट के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट video मिलेंगे। Thank you, thank you so much, take care.